हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब चलिए आज हम लोग सीखेंगे यूनिट के बिशे में कि यूनिट क्या है दोस्तों आप लोग भली भाती यूनिट के बिशे में परिचित होंगे क्योंकि आपके यहां जब पर मंथ बिजली बिल आता है तो आपके बिल में बिजली के बिल में यूनिट का भी discussion किया हो रहता है और यूनिट की आधार पर ही आपके यहाँ बिजली बिल calculate हो करके आता है तो अगर आप यूनिट के बिसे में नहीं जानते हैं तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा कि मेरा बिजली बिल कितना कट रहा है ज्यादा कट रहा है कि कम कट रहा है क्यों कट रहा है सब चीज़ अगर आपको जानना है तो जिनिट को आप बिलकुल बारिकी से समझें तो आपको एक चीज़ समझ में आ जाएगा कि आखिर यतना बिजली बिल क्यों आ रहा है क्या कारण है या कम क्यों आ रहा है कई से कटता है यह सारी जानकारी इस सारी जानकारी तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखेगा अगर पसंद पड़े तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों एक यूनिट में एक यूनिट में एक हजार वाट आवर होता है ठीक है एक यूनिट में कितना होता है एक अजार वाट आवर ठीक है अब एक हजार वाट आवर को हम लोग लिख सकते हैं एक कीलो वाट आवर देखी एक हजार को इंडिकेट हम लोग के से करते हैं या आप लोग 11 12 में पढ़े होंगे अगर पढ़े होंगे तो ठीक है क्योंकि 1000 को इंडिकेट करने वाला क्या है स्मोल लेटर ओप इंगलिश अलफाबेट के ठीक है और यहां वाट है और एच आवर है आवर मतलब घंटा अब देखिए यह के का मतलब 1000 और यह वाट का मतलब पावर पावर ठीक है पावर और यह अच का मतलब टाइम टाइम इन आवर अब देखिए यहां पर पावर का क्या तात पर यह है बिजली में अगर बिजली का बात करें तो यहां पर पावर का क्या तात पर यह है जैसे कि बहुत सारे घर में उपकरन ल होता है उनका अलग-अलग पावर होता है उस को विद्युत उर्जा को खपत करने की एक दर है जिसको क्या कहते हैं पावर कहते हैं विद्यूत सक्ति कहते हैं तो उसी से संबंधित यह चीज है एक किलो वाट आवर वाट का मदलब पावर आप जान गए विद्यूत खर्च या विद्यूत उर्जा के क्हर्च होने की क्या एक दर्व है और एच टाइम है घंटे में टाइम है ठीक है आवर में तो यहाँ पर देखिए एक निर्ट का मतलब क्या होता है एक यह दम बार की समझेगा मेरी बात को एक दम बिल्कुल ध्यान से समझी देखिए अगर आपके यहाँ एक हजार वाट का कोई भी उपकरन है मान के चलिए एक हजार वाट का कोई भी उपकरन आपके यहाँ है और वो अगर एक घंटा तक लगातार चलता है एक घंटा तक लगातार चलता है तो एक यूनिट बिजली खपत होगी इसको आप जरूर नोट कर लिजिएगा जब आपके यहाँ 1000 वाट का कोई भी उपकरन लगा हो और अगर वह एक घंटा तक चलता हो तो कितना यूनिट बिजली खपत होगा एक यूनिट 1000 वाट उपकरन का ठीक है तो यह जरूरी नहीं है कि आपके यहाँ 1000 वाट का ही उपकरन हो यह जरूरी नहीं है इसको नोट कर लिजिएगा हम इस वीडियो में एक एकजामपल लेंगे और उसी एकजामपल से आपको एक चीज किलियर करवा देंगे ठीक है तो वीडियो को देखते रहिएगा देखे एक एकजामपल ले रहे है मान के चल यह की मेरे यहाँ 10 बल्ब जल रहा है पाँच बल्ब जल रहा है और पांचव बल्ब जो है ओह दसवाट का तो केतना हो गया प против ж 14 फरिकर है पाच्शासवाट ठीक है पाच्यास वाटा एलेडि जल रहा है और एक पुराना बल्ब जो येलो किलर का जलता है वो एक बल्ब जल रहा है और वो कितना माड़का होता है सो वाड़का एक सो वाड़का जल रहा है बल्ब ही ठीक है दो तीन फैन लगा हुआ है तीन फैन पाचास पाचास वाड़का तो कितना हो जाएगा देड़ सो वाड़ हो जाएगा ठीक है यह यह अलेडी का है यह पुराना वाला बल्ब का है और एका है फैन का है और बाकि बाद जितने सारे होते हैं थोड़ा मोरा चलाते हैं इसे कि एरन हो गया इस तरी ठीक है इस तरीक हो लोग आधाय घंटा चलाते हैं फिर रख देते हैं उसको हम यह तीनों चीज जो है रेगुलर चलाते हैं अभी घर्मी का दिन है इसी थीख है तो देखिए जितना भी सबका पावर है सबको क्या कर देंगे जोड़ देंगे कूल पावर कितना हो जाएगा टोटल टोटल पावर हो जाएगा 50 पलस 100 पलस में 150 तो हो जाएगा कितना 200 300 आनि 300 वाट 300 वाट पावर का उपकरन आपके यहां लगा हुआ है और प्रती दिन 24 घंटा में 16 घंटा जलता है कितना घंटा 16 घंटा तो अगर 16 घंटा जलता है तो क्या करेंगे इसको हम सिंप्ली 16 से गुना कर देंगे क्या करेंगे 300 वाट को हम लोग क्या करेंगे 16 से गुना कर देंगे 16 से अब गुना किज़े ठीक है अब इसको क्या करेंगे हम सिंप्ली 30 से गुना करेंगे तीस से गुना करेंगे तक यह हो जाएगा 48 वाट आवर गुना में 30 तो कि 30 दिन के लिए हम निकाल रहे हैं पूरा एक मन्थ का हम यूनिट निकालेंगे तो इतना हो जाएगा एतना वाट आवर आया अब क्या करेंगे सिंप्ली हम इसको 1000 से दिबयाएड कर देंगे 1000 से और 1000 से गुना क्योंकि हम बताए थे आप लोग को कि एक यूनिट बराबर होता है 1000 वाट आवर ठीक है तो क्या करेंगे इसको एक लाख 44,000 है कितना है एक लाख 44,000 है गुणा एक हजार से कर दीजिये और भाग भी कतना से लगा दीजिये एतना वाट आवर टीक है आप यहां कार दीजिये इधर वाला इधर वाला पोर्शन है इसको कट्छट कीजिये एक जिरो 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 तीन जिरो उपर तीन जिरो नीचे खतम तो कितना आया एक सो चवालीस एक सो चवालीस और एक हजार के जगा पर हम क्या लिख सकते हैं के लिख सकते हैं स्मोल के और वाट आवर ठीक है नीचे नह वाट आवर यानि कि आपके यहां 144 यूनिट उठ गया है विजली खपत हो गया है एक मंत में एक मंत का कैलकुलेशन आया है कुछ नहीं करना है यटना वाट आपको प्रती दिन खर्चा expect गुणा कर देना है एतना तीन के लिगए अब इतना वाट घंटा आया लेकिन हम जानते हैं कि एक वांत आवर बरावर एक किलो होता है कितना एक हजार से डुना भी थियु इतना वाट अबार आ गया तो इस तरह से 144 किलो वाट आवर कूल मिला करके एक मन्थ में आपके यहाँ 144 युनिट बिजली खपत हुआ है तो तो इसको पाइसा में कैसे कनभट करें तो आपके स्टेट पर निर्फट करता है कि कितना बिजली बिल लिया जा रहा है ठीक है राजी सरकार दबारा लागू किया जाता है चीज जैसे कहीं पर चार रुपय के दर से गई सावाचार रुपी है कहीं तीन रुपी है पांच कर दो साथ तो साथ सो बीस रुपिया कूल मिला करके खर्चा हुआ है बिजली भी ठीक है तो इस तरह से इन्फोर्मेटिव वीडियो अगर आपको देखना है तो इस वीडियो को सब्सक्राइब जरू किजिए अगर पसंद आया हुआ तो लाइक भी जरू किजिए क्ल horrific टेख्वाई बोस दें के खर पसंद वालगा वालN 你 know 7 prim 246 शारी हो वी बिज़ जरू थूल बोस है नगरू किजिए दूले किजिए वेभर घरूकिए झालगा घरूआ किए